चलिए स्टार्ट करते हैं इसके अंदर कि सिंपली सिंपली एक हम प्रोग्राम लिख के देखेंगे छोटा सा कि कैसे लिखना है। तो Single लाइन प्रोग्राम हो सकता है या फिर आपका Multiline Program हो सकता है। अब देखते हैं कैसे लिखते हैं। अब हम वी एस कोड के अंदर लिख सकते हैं। तो वी एस कोड मेरे पास यहाँ पर है ओपन। तो वी एस कोड के अंदर यहाँ पे जैसे मैंने लिखा प्रिंट हेलो, तो ये आपका Single लाइन का प्रोग्राम हो गया। लेकिन अगर Multiline Program लिखना है तो मेरे को यहाँ पे इंडेंटेशन का यूज़ करना पड़ता है। जैसे कि मैं यहाँ पे अभी आपको बताता हूँ। अगर सबसे पहले मैंने x कोई वेरिएबल बनाया two, if x equals to equals to two print two else print not two. Okay, तो आपने देखा कि अगर मेरे को Single लाइन में लिखना है तो इस तरह के लिखना पड़ेगा, और Multiline Program मैं बनाता हूँ तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे कोई भी लाइन एंड नहीं करी है, कोई भी सेमी कोलन नहीं लगाया है लाइन एंड करने के लिए। यहाँ पे Python के अंदर इंडेंटेशन यूज़ होती है। बेसिकली यहाँ पे देखिए यहाँ स्पेसेस हैं, ये आपने देखा चार स्पेसेस हैं, तो मैंने यहाँ टैब प्रेस करा। तो यहाँ पे जब भी आपको multiple program multi line program लिखना है तो आप इस तरीके से ही आपको लिखना पड़ेगा। अब इसको रन करके देख सकते हैं आप लोग। तो रन करा, आपने देखा यहाँ पे लिखा आ गया हेलो, क्योंकि हेलो हमने प्रिंट करा था। Then हमने देखा अगर x दो है तो प्रिंट हो जाए टू, तो यहाँ पे हमारे केस में इसने प्रिंट कर दिया टू। तो इस तरीके से आप Single लाइन या Multiline Program आप चला सकते हैं। अब वी एस को डाउनलोड कैसे करना है, तो डाउनलोड के लिए सिंपल है, मैं बता देता हूँ आप लोगों को। आप लोग इंटरनेट पे जाइए और लिखिए download V S code for Windows है अगर आपके पास, अगर मैक है तो आप मैक के लिए लिख सकते हैं। Then यहाँ पे जाइए, यहाँ पे जाने के बाद इसको डाउनलोड करना पड़ेगा आपको। यहाँ पे इसको डाउनलोड कर कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद नेक्स्ट और नेक्स्ट करना है आपको। यहाँ पे जैसे सेव हो जाता है अगर, ओके, तो जैसे मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पे सेटअप है विजुअल स्टूडियो का, तो मैंने इसको ऑलरेडी अभी रन करके देखा था। तो आप भी सिमिलरली इसको नेक्स्ट टू नेक्स्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंगली। वो आपसे पूछेगा कि आपको कौन कौन सी लैंग्वेज सपोर्ट करनी है, तो Python आप लोग सिलेक्ट कर दीजिएगा उसके अंदर। तो अभी हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर Building Blocks of a Programme.